राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं भक्तों आप सब? I hope सभी अच्छे ही होंगे। मैं संगीता शर्मा bhakti bhajan riya के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो भक्तों आज की वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं laddu Gopal Ji का आप बेडरूम कैसे बना सकते हैं छोटी सी जगह में। तो आज की वीडियो वही है कि laddu Gopal Ji का छोटी सी जगह में हम बेडरूम कैसे बनाएं जहाँ पे हमारे laddu Gopal Ji आराम से लेट सकें और हम उनको बिठा भी सकते हैं और खाना वगैरह भी वो बैठ के खाएं। तो भक्तों ये एक चौकी है जो मेरे पास चौकी है, ये काफ़ी मतलब ठीक है, मेरे पास तो थोड़ी बड़ी है, छोटी भी चल जाएगी। अगर आपके पास छोटी चौकी है या फिर आप छोटी सी टेबल है, आप उस पर भी laddu Gopal Ji का बेडरूम बना सकते हैं। तो मेरे पास ये चौकी है, अब इस पे मैं बिछा लूंगी, एक कपड़ा बिछा लूंगी पहले इसके ऊपर मैं। तो ये मैंने जो चौकी ली है उसके ऊपर मैंने बिछा दिया, कपड़ा बिछा दिया। आप कपड़ा कोई भी बिछा सकते हैं क्योंकि अब ठंड है। तो मैंने ये वेलवेट का कपड़ा बिछा दिया, गर्मी है तो आप कॉटन का बिछा सकते हैं या फिर एक छोटी सी कारपेट है तो आप वो भी ले सकते हैं। तो मैंने एक ये कपड़ा बिछा दिया है। अब मैं दीवार है तो उसके सामने पहले एक सीनरी टांगूंगी, यहाँ पे मतलब सीनरी नहीं टांगूंगी, एक राधा किशन की मैं फोटो है मेरे पास तो वो रखूंगी पहले मैं। तो ये मैंने फोटो रख दी है एक अपने राधा किशन की, और एक मैंने ये फ्लावर पॉट रख दिया है कोने में। तो आप मंदिर वाले रूम में ही अपने laddu Gopal Ji का बेडरूम कैसे बना सकते हो एक साइड में, तो मैं वही दिखा रही हूँ। जैसे अगर आपके पास, और एक फोटो मैंने ये वाली रख दी है साथ में राधा किशन की। और अब हम लगा देंगे laddu Gopal Ji का बेड लगाएंगे। तो आप छोटा बेड ले सकते हैं, मेरे पास तो छोटा भी है और बड़ा बेड दोनों ही है। तो ये laddu Gopal Ji का हम बेड रख लेंगे और ये एक छोटा सा ये मेरे पास कंबल भी है, ये ब्लैंकेट है, तो इसको रख देंगे हम साथ में। और ये हमारे laddu Gopal Ji का बेड हो गया तैयार। तो ये laddu Gopal Ji का बेडरूम तैयार हो रहा है। तो मैं ये यहाँ पे रखूंगी अपने laddu Gopal Ji का बेड। और एक मैंने ये चौकी ले ली है, ये मेरे पास छोटी सी चौकी है, तो एक हम यहाँ पे ये चौकी रख देंगे और यहाँ पे एक छोटा सा हम पोट रख देंगे, फ्लावर पॉट जो छोटे छोटे आते हैं फ्लावर पॉट, मैं वो रखूंगी। तो ये छोटा सा बेड के पास मैंने ये पोट रख दिया है। और एक हम ना छोटी सी बेड के ऊपर, जो आपने देखी भी होगी, मेरे पास एक छोटी सी डॉल है जो सोती रहती है, इसको हम बेड पे रख देंगे। ये हमारे laddu Gopal Ji का हम इस तरीके से बेडरूम तैयार कर सकते हैं। रोक देते हैं। तो एक मैंने उस वाले कोने में रख दिया, छोटा सा पोट जो है फ्लावर पॉट है वो रख दिया है मैंने। अब हम रख देंगे छोटे टेडी बियर जो कि बच्चों के रूम में होने चाहिए जिस तरीके से। तो मैं रख दूंगी छोटे छोटे टेडी बियर। तो ये हमारे पास छोटे वाले टेडी बियर है, तो आप ला सकते हैं। तो मैंने ये दो टेडी बियर रख दिए हैं साथ में।
अब हम laddu Gopal Ji के लिए लगा देंगे एक सोफा सेट। वैसे ये सिंहासन है मेरे पास, तो ये मैं यहाँ पे सोफे रख दूंगी, जिस कभी laddu Gopal Ji को बैठना हो तो इस पे भी बैठ जाएं जैसे। और एक ये छोटे वाला है मेरे पास, तो इसको भी रख दूंगी मैं साथ में इस तरीके से, जैसे सोफे होते हैं जिस तरीके से, तो इस तरीके से मैंने रख दिया है। तो हमने laddu Gopal Ji का ये सोफा लगा दिया, जब उनको बैठना हो हमारे laddu Gopal Ji राधा रानी को, तो वो बैठ जाएं। और एक ये छोटी सी चौकी है जिसपे हमने इसमें मिश्री वगैरह रख दिए, थोड़े ड्राई फ्रूट रख दिए हैं, इसके ऊपर रख दिए हैं चौकी के ऊपर। तो एक हमने ये रख दिया है। और एक हमारे तो भक्तों एक ये मेरे पास मच्छरदानी भी है, तो अगर आपके पास मच्छरदानी है तो आप मच्छरदानी में भी लिटा सकते हैं laddu Gopal Ji को। अगर बेड नहीं है तो आप मच्छरदानी भी ऐसी ला सकते हैं, तो आप उसमें भी लिटा सकते हैं। तो अभी मैं तो सिर्फ आपको दिखा रही हूँ, इसको मैं साइड में ही रख दूंगी क्योंकि मैं तो बेड पे ही लिटाती हूँ। इसमें छोटे laddu Gopal Ji या छोटी राधा रानी आ, आ जाती हैं। और ये हमारे बड़े वाले laddu Gopal Ji की चरण पादुका है, इनको हम यहाँ पे रख देंगे बेड के पास। जब हम बेड पे बैठते हैं तो अपनी जैसे चप्पलें साइड में रखते हैं, तो इसी तरीके से हमारे laddu Gopal Ji की चरण पादुका वो रखी हुई है। तो हमारे laddu Gopal Ji के हमने चरण पादुका रख दी है बेड के पास। और कुछ आप इनकी सेवा के, कुछ हम सखियां रख देंगे साथ में इनकी सेवा के लिए, जो हमारे laddu Gopal Ji की सेवा करती रहें। तो कुछ हम सखियां भी रख देंगे साथ में अपने laddu Gopal Ji की, और कुछ हम सोफे के पास रख देंगे जहां laddu Gopal Ji का हमने सोफा लगाया है इधर की साइड, यहाँ पे रख दिए हमने कुछ। तो भक्तों एक मेरे पास ये फोटो थी तो मैंने यहाँ पे रख दी, तो अब एक जैसी हो गई है क्योंकि ऊंची नीची मेरे को अच्छी नहीं लग रही थी, तो मैंने वो फोटो रख दी है। अब ये सोफे के पास हम रख रहे थे सखियां इनकी सेवा के लिए हमारे laddu Gopal Ji की, तो ये मैंने कुछ सखियां रख दी हैं साथ में जो हमारे laddu Gopal Ji की सेवा करती रहें साथ में। तो आप भी साथ में इनके सखियां रख सकते हैं। अब हम साथ में एक ना छोटा सा laddu Gopal Ji के लिए गार्डन लगा देंगे ताकि हमारे laddu Gopal Ji को खेलना हो तो खेल सकें। और ये हमारे laddu Gopal Ji की जो गाय माता है उनको भी हम यहीं पे बिठा देंगे साथ में ही। तो आप laddu Gopal Ji का छोटा सा घर मान सकते हो उसको, या फिर बेडरूम मान सकते हो। तो मैंने एक ही जगह laddu Gopal Ji के सारी चीजें बना दी हैं। अब एक हम यहाँ पर ये जो स्पेस है हमारे पास, हम छोटा सा laddu Gopal Ji का साथ में गार्डन भी बनाएंगे ताकि हमारे laddu Gopal Ji को जब खेलना हो तो वो खेल सकें।
तो ये छोटी सी हम यहाँ पे ग्रास बिछा देंगे ताकि हमारे laddu Gopal Ji को जब खेलना हो तो यहाँ पे वो खेल सकें। तो हमने ये ग्रास रख दी है। अब इस पे हम छोटे छोटे टॉयस वगैरह भी रख देंगे जब उनको खेलना हो जिससे भी, और थोड़े से हम मोर वगैरह रख देंगे यहाँ पे। कुछ टॉयस रखेंगे हम यहाँ पे। तो यहाँ पे एक थोड़ा सा हम गार्डन का लुक दे रहे हैं, जैसे ये एक ट्री है, हमने ट्री भी रख दिया है यहाँ पर। अब हम laddu Gopal Ji के थोड़े से यहाँ पे जैसे बैट बॉल वगैरह खेलना हुआ उनको, क्रिकेट खेलना हुआ, वो सामान हम यहाँ पर रख देंगे। कुछ ये laddu Gopal Ji के टॉयस हैं जो हम इनके रूम में ही रखेंगे ताकि उनको खेलना हो तो वो रूम में खेल सकें। तो मैं ये laddu Gopal Ji के कुछ टॉयस हैं तो मैं यहीं पे रख दूंगी laddu Gopal Ji के रूम में। और अब laddu Gopal Ji के जो खेलने का सामान है हम गार्डन में रख देंगे, जैसे कैरम बोर्ड वगैरह खेलना हुआ बैठ के उनको, या फिर बैट बॉल, वो मैं रख देती हूँ अभी। और एक ये छोटी सी गाड़ी है, जब उनको चलानी हो वो गाड़ी भी चला सकें। और ये हमारे laddu Gopal Ji का छोटा सा एक वॉकर है, वो भी हम यहीं पे रख देंगे। हमारे laddu Gopal Ji को घूमना है या फिर, तो ये हमारे laddu Gopal Ji की छोटी सी हमने साइकिल भी रख दी है, एक वॉकर रख दिया है, छोटी सी हमने गाड़ी रख दी। हम ज्यादा बड़े बड़े सामान नहीं रख रहे हैं इसमें, नहीं तो ये गार्डन इसी से सारे सामान से कवर हो जाएगा। मैं छोटे से इनके और रख देती हूँ टॉयस वगैरह। तो ये हमारे laddu Gopal Ji के गार्डन में हमने ट्री भी छोटे छोटे खड़े कर दिए हैं साथ में। तो ये हमने ट्री लगा दिए हैं और अब हम रख देंगे इनके। तो हमारे laddu Gopal Ji के ये छोटे छोटे ये, ये बैट वगैरह, ये बॉल वगैरह हम साथ में ही रख देंगे। जब हमारे laddu Gopal Ji को खेलना हो तो वो खेल सकें जब उनका मन करे। तो ये बैट बॉल हमने यहाँ पे रख दिए हैं और इनकी चरखी भी रख देंगे, जब इन्हें पतंग उड़ानी हो तो ये पतंग भी उड़ा सकें। चरखी और पतंग हम यहाँ पे रख देंगे इनकी। और ये है हमारे laddu Gopal Ji के दो छोटे छोटे क्यूट से जो बैडमिंटन खेलते हैं, वो मैं यहाँ पे रख दूंगी ताकि। तो भक्तों मैंने छोटे वाले laddu gopal अपने और राधा रानी यहाँ पे बिठा दिए। इनके जो मैंने सोफे बिछाए थे और इन पे मैंने गरम कपड़ा बिछा दिया है, नीचे इनके छोटी छोटी गद्दियां बिछा दी हैं, तभी मैंने बिठाया है। तो केशव और केशवी को बिठा दिया है। तो ये हमारे laddu Gopal Ji का बेडरूम मान लीजिए, उनका छोटा सा मैंने घर बना दिया है, इसमें सब कुछ रख दिया है। तो आप तो हमने ये छोटी सी जगह में laddu Gopal Ji का ये बेडरूम तैयार किया है, छोटा सा घर, छोटा सा गार्डन तैयार कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मिलेंगे आपसे दूसरी वीडियो में। और भक्तों मेरी इंस्टाग्राम पे भी आईडी है, मैं स्क्रीन पर डाल दूंगी।
वहाँ पे भी मैं लड्डू लाडली की वीडियो डालती हूँ, अगर अच्छी लगे तो मेरे को फॉलो कर सकते हैं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।